क्या नाम है तुम्हारा सोनु कुमार अच्छा करते क्या हो पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं पढ़ते हो और पढ़ाते भी हो अब माइक कैसे ले लिए हो रिपोर्टिंग भी करते हो क्या माइक आप दिये हैं हम दिये हैं माइक अब हम रिपोर्टिंग कहा करते हैं तुम टुम को पढ़ना है कि हमारे पीता को बने जेल में सब दिन के लिए डाल दिए हमको पीता के प्यार है लेकिन कानूनके वह बंधान में अभी बंधान हुए हम भी बंधे हुए तो ना मानना पड़ेगा पीने वालों को सब्सक्राइब तो है सजा देना है आपके तुम पढ़ नहीं पा रहे हो हम पैसा दू दिन पर दही बिखता है तो मैं थोला सब एक सब ताम कम सकम दू दू दिन पी लेते हैं तो मैं इसलिए घर में जगड़ा होता और मैं अच्छा से हमको पढ़ाई नहीं मिल पाई तुमारी मा की दर है व तुको और बेटी दो बेटा है अब पती क्या करते हैं अब पती घराब रहता है तो नहीं पीते हैं तुम मुखमंत्री के रैली में कईसे घुज गए थे हम को समचार मिला हम जब पलकर के आए हैं तो हमको समचार मिला कि आज मन्य मुखमंत्री सरी नितिस कुमार अपने पत्नी की पूनिये जन्मती थी पूनिय तिथी पर कल्यान विखाये हैं उनका बाटका में हम फोटू भी देखे हैं तो हम सोचे कि अब तो इस चल गए होंगे अब किसे हम बात रख सकता है पिछला बार गए थो तो भाइब ये बात सुने नहीं यह तो चल गए हैं माला डाल करके पर नम सोचा से चलते है देखते हैं क्या होता है इसके बाद हम गए तो हमको पता चला कि यहां पर था भूखियो होटल के पास पूलिस थे उनसे हम पूछे कि सार मानिय मुखमंतरी जभी है तो बोले कि हाँ जल्दी जाओ पहुंच भी पहुंच भी हैं हम यहां से धर फड़ते हैं मने रसी में च थे उनसे पूछे की सार मानिय मुखमंतर जी जाओ जल्दी सर मिलम अब तो बताएं कि वहां पर उसके बाद हम सम्रिदी अस्तल पर पहुंचें जहांपर कि उनके। कि मुर्थ माता यवंपिता का मुर्थी था तो जो है वहां पर पूच पहुंचे और साइकिल लगा करका हम गये तो अमको पता चाल लगी मध्य बेद्याले में है वहां पर गये तो कुछ मन सयोग किये और हमारे पंचायत के मुख्या जी भी थोला सब मने पंचे अठी सयोग तो हम पुछें और जब सारा यह पनाम सर्ब लो उसके बाद बोलें सार पढ़ने के लिए हिमत दीजिए हूँ गार्जन नहीं पलाने के लिए क्योंकि उनके पास उतना परासी जमान नहीं हो पाता है तो ब्लें कि ठीक है तुम्हारा घर कहाँ है का हम उंग से मुख मंत्र वामारा तरह जेखते हैं और मान मनतर है जनना में मैं रिएज आपड़ में या कर नाम ही अपी ने श्यूसर का झाल राता नरंडर मोदी तो नहीं पर हम सिखते हैं कि वह बोले हैं एक रहनम हो आमसे डरोभगा यहूद्धा धालब की चाहर नहीं होती है अर रह में सब्सकने की प्रमक रही लहार का बलब की हार नहीं होती है तो समुद्र डर कर डर जाएगी तो पार्णी नहीं होगी तो इसलिए हम सोचे कि अच्छा एक वार फेल हो गए वहां पर नहीं मिल पाए मना बोल करके चल गए तो अबरी मिल करके देखते हैं उसी परकार से हम देख गए तो हमको समस्या का सुना गया और उसके बाद डीडी और से X, नहीं डरेगा मा है आप भगवान करे कि अईसी मा बिहार में हर जगा हो हर गाऊ में हो और ऐसा बच्छा पैदा करें अगर ऐसा बच्छा बिहार के हर जिला में एकए खो जएफा और इस बच्चे का अब मतलब की जो भी होगा वह सारा बिवस्था किया जाएगा चलो बाबू तुम्हारे घर चलते हैं और चल के जो हैं वहां पे बातचित करेंगे और कुछ जानने का प्रियास करेंगे बाकी तुम बिहार के लोगों को क्या संदेश देना चाहते हों कि बिहार के लोगों को यही संदेश देना चाहते हैं कि कि इस लिए उनके भलाई के लिए अपना पहलाई के लिए लिए जाते हैं कि सराब को छोड़िये और पानी पीजिए और बच्चों को पढ़ाई और सरकारिया स्कूल पर जो गलत काम हो रहा उसको रोकिये क्योंकि मान्य मुखमंत्री जी तो सब तरह से सही हैं उनको में कोई गलत नहीं है लेकिन आपके सारे के सारे अधिकारी भरष्ट है लगवग 90 परसेंट भरष्ट है तो सारे के सारे हैं और इस वज़ा से इन सारे बच्चों का भविश्य से नहीं बन पाता है और कहीं नहीं दन्य है वो माता पिता जो जिनों ने इस बच्चे को जनम दिया है और जिसके वज़ा से कुछ तो सुधार हो ही जाएगा चलो संदेश पूरा करो हुए चन्देश हम यह देना चाहते हैं कि किरत जो प्लक लिए भरतते हैं किस थी चैड़ी नहीं संदेश पistic नई परेगा तो हमारे तो भी होती होत्यों नहीं हो पाएग अच्छा और जारू से एक्थर Ah मिलें तो नरदर मुदी जी से को नरेंदर मोदी जी वहाइव तो, पूरे देश में स्राब बंदी और पूर्ण कड़ाई का जो कानून है उसको और दुगुना करके लागू कर देगे तो तुम कर रहा है कि पापा जी जेलों में जाने चाहिए और कुछ दिन में निकलियों जाने चाहिए तो तुम्हारे पापा तो हमें से जेल में रहेंगे और उनको से पकड़ करके पता लिजेगी सराब आप लोग दिमाग से काम लीजी यह कुछ काम का है लेकिन परदी पहन करका नहीं आई यह में पकड़ने नहीं आते होंगे पईसा वतुल नहीं लेंगे जूर मांगा ना द रहता है वह कभी नहीं लेना चाहिए क्योंकि कुछ सराब धंधे बाजी जो रहते हैं उनके परिवार में भाई वो अपने मन से चलते हैं और परिवार को उसमें दिकत होती है और वो पैसा नहीं जुटा पारते हैं तो गलत काम करने लगते हैं करने का मतलब है तुम्हारा कि सराब सब कोई छोड़े पूरे देश में सराब बंध हो जाए और सारा अधिकारी मंदार हो जाए अधिकारी और पूरा देश विकास का दिमाग लेके आया इतना ताली बजाई इसके लिए बहुत बढ़ियां बाभू बहुत बढ़ियां अच्छाइए सब बाते तुमको किसी नशी खाया है कि तुम ऐसे इस चीए किसी ने गाष्ज ओना जो है नोग तो हम देखते हैं सब्सक्राइब हैं तो हम यह हम यह वह वह सुनते हैं कि सराब बंद कर देजिए सराब से हमको यह पर और हम सर्च मारे हैं कि सराब से क्या क्या जो है मैंने अथी होता है बैमारी होती है तो उसमें बताया गया कि लीवर खराब होता मैंने उतना कुछ नहीं याद है भी लेकिन लीवर खराब होता और जो है मैंने किट्नी का वो हानिकारक है और सराब से नसा जो आता हूँ से हमारे समाज में भी बुराईया फेलती है चलिए ठीक है इस बच्चे के लिए आप लोग क्या कहेंगे यहीं वो बच्चा है जो बिहार के मुकमंत्री नितिश कुमार जी के आखों में आके डाल के सवाल किया और बोला कि मुझे पढ़ने का अधिकार है आप मुझे ये अधिकार दे और इसको यह अधिकार मिलेगा ज क्या हिंद्ट